Dear children, we have learnt about the different body parts of birds and their sounds and food. Today we will learn the types of feathers they have and how they fly and different types of beak. हम लोगों ने बर्ड्स में क्या क्या देखा था, बर्ड्स के नाम और उनकी साउंड देखी थी कैसे कैसी थी और किस तरह का खाना वो लोग खाते हैं, ये हम सबने पढ़ लिया था। आज हम क्या सीखेंगे? आज हम सीखेंगे जो बर्ड्स होते हैं उनके डिफरेंट टाइप्स ऑफ फैदर्स कौन-कौन से होते हैं, किस किस तरह के उनके पंख होते हैं और वो कैसे उड़ते हैं, ऐसी क्या चीज़ होती है उनमें जो उनको उड़ने में हेल्प करती हैं। आप और हम तो नहीं उड़ पाते, लेकिन बर्ड्स ही उड़ पाते हैं। ऐसा उनमें क्या होता है कि वो उड़ लेते हैं। और डिफरेंट टाइप्स ऑफ बीक के बारे में पढ़ेंगे कि उनकी अलग-अलग टाइप्स की बीक किस तरह से और कैसी होती हैं। अभी जो आपको दिखाई दे रहा है ये आप में इसमें क्या दिख रहे हैं कि इसमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ फैदर्स हैं। जब आप सब घूमते हो तो आपको ये कहीं भी मिल जाते हैं। तो जो पहला फैदर है वो किसका है? वो है पिजन, कबूतर का। ये है क्रो, कौए का फैदर। ये स्पैरो, चिड़िया का। ये पैरट के green colour and yellow colour parrot feathers हैं। और ये काइट, चील के फैदर्स। तो इस तरह से हमें डिफरेंट डिफरेंट फैदर्स होते हैं। तो हर एक बर्ड का अलग-अलग टाइप्स और अलग-अलग कलर के फैदर्स होते हैं। इस तरह से हम कैसे उनको कैटेगराइज करते हैं। जो मेनली फैदर्स होते हैं बर्ड के वो मेनली थ्री टाइप्स के होते हैं। Look at the picture. These all birds have different colours of feathers and they have different types of feathers. है ना, सबके अलग-अलग, किसी का कलर को किस कैसा ही, किसी का कलर कैसा ही है। और जो फैदर्स होते हैं इनसे बर्ड में बहुत सुंदरता आ जाती है, ब्यूटी आ जाती है। जो फर्स्ट टाइप ऑफ फैदर हैं वो होते हैं फ्लाइट फैदर्स। फ्लाइट फैदर्स कौन से होते हैं? फ्लाइट फैदर्स लॉन्ग होते हैं, long, flat and found on wings and tail. ये जो फैदर्स होते हैं ये बर्ड की विंग्स और टेल पर होते हैं। ये क्या करते हैं? They help the birds to fly, that's why they are named as flight feathers. ये बहुत लॉन्गेस्ट एंड लार्जेस्ट होते हैं। ये कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? बर्ड्स की विंग्स पे, पंखों पे होते हैं और टेल पे होते हैं। और ये बर्ड की उड़ने में हेल्प करते हैं, इसीलिए इनका नाम फ्लाइट फैदर्स है। और ये सबसे लार्जेस्ट और कैसे होते हैं? लॉन्गेस्ट होते हैं। देखो जो आपको पिक में दिखाई दे रहे हैं ये वाले फैदर्स, ये तीनों फैदर्स इसके कौन से हैं? फ्लाइट फैदर्स। ये इसके विंग्स पे हैं दोनों और ये टेल पे हैं। तो these feathers are flight feathers.
सेकेंड टाइप के जो फेदर आपको दिखाई दे रहे हैं ये हैं down feathers. D O W N down, down feathers, F E A T H E R S feathers. Down feathers कैसे होते हैं? ये बहुत सॉफ्ट एंड फ्लफी होते हैं, फूले हुए और बहुत मुलायम। They lie next to bird skin, ये बर्ड्स की स्किन के बिल्कुल पास होते हैं। So they keep it warm, और ये बर्ड को वार्म रखते हैं। तो ऐसे कौन से फेदर्स होते हैं जो बर्ड को वार्म रखते हैं, गर्म रखते हैं? Down feathers. We also have learn that the birds are warm blooded animals. जो बर्ड्स होते हैं वो वार्म ब्लडेड होते हैं। तो वार्म ब्लडेड होते हैं तो कौन से फेदर्स उसकी बॉडी को वार्म रखते हैं, गर्म रखते हैं? डाउन फेदर्स। एंड ये बहुत सॉफ्ट एंड फ्लफी होते हैं। जो आपको दिखाई दे रहे हैं ना इसकी बॉडी पे, ये चा-, पूरी बॉडी पे फेदर्स दिखाई दे रहे हैं, ये इसके डाउन फेदर्स हैं जो इसकी पूरी बॉडी पे होते हैं और बहुत सॉफ्ट एंड फ्लफी फूले हुए हैं। अब जो नेक्स्ट टाइप ऑफ फेदर्स है वो होता है बॉडी फेदर्स। बॉडी फेदर्स कौन से होते हैं? जैसे नाम में ये बॉडी फेदर्स जो बर्ड की बॉडी को कवर करते हैं। तो these feathers cover outside of the body part of bird and they give it shape and colour. अब देखो ये कलरफुल है ना, अलग अलग कलर हैं, तो यही फेदर्स होते हैं जो बर्ड को कलर देते हैं कि वो येलो कलर का है, ग्रीन कलर का है या रेड कलर का है। तो बॉडी फेदर्स कौन से हुए? Those covers the body of the bird and give the shape of it. उसकी बॉडी की कैसी शेप है वो बॉडी फेदर्स उसको देते हैं और एक कलरफुल होते हैं। तो हमने क्या पढ़ा? हमने पढ़ा फेदर्स एंड बर्ड्स के बारे में। थ्री टाइप्स ऑफ फेदर्स पढ़ा। फर्स्ट हमने पढ़ा है फ्लाइट फेदर्स। फ्लाइट फेदर्स जो long, flat and found on wings and tail and they help the bird to fly. Down body feathers कौन से होते हैं? Body feathers covers the outside of the body part of bird and give it shape. ये पूरी बॉडी पे होते हैं बर्ड्स की। उसके बाद आता है हमारे डाउन फेदर्स। डाउन फेदर्स बहुत सॉफ्ट एंड फ्लफी होते हैं। देखो बहुत सॉफ्ट एंड फ्लफी हैं और ये पूरी बॉडी को वार्म रखते हैं बर्ड की। Our next topic is how does a bird fly और what helps a bird to fly. Bird कैसे उड़ते हैं? हम और आप तो नहीं उड़ पाते, वो लोग कैसे उड़ते हैं और उनकी कौन हेल्प करता है उड़ने में, अब हम ये देखेंगे। मैंने आपको बताया कि बर्ड्स में क्या होता है, विंग्स एंड फेदर्स होते हैं। पहले मैं आपको एक बार विंग्स और फेदर्स में डिफरेंस बता रही हूँ। जो फेदर्स होते हैं वो विंग्स को कवर करते हैं और जो विंग्स हैं, विंग्स में उनकी मसल्स और उनकी बोन्स होती हैं। फेदर्स में मसल्स और बोन्स नहीं होती। पहले क्या चीज होती है, विंग, जिससे वो उड़ते हैं, जिनकी हेल्प से।
विंग्स में मसल्स और बोन्स होंगी और फिर उनके ऊपर फेदर्स होते हैं। विंग्स को कवर करते हैं फेदर्स। तो birds wings have feathers and strong muscles attach to them. और उनके पास स्ट्रॉन्ग मसल्स जो आपको दिखाई दे रही हैं, ये विंग्स हैं और इसके चारों ओर ये फेदर्स जुड़े हुए हैं, अटैच है ना। और ये जो विंग्स होते हैं ये इनकी हेल्प करती हैं उड़ने में। और जो बर्ड्स की चेस्ट होती हैं, चेस्ट पे जो मसल्स होती हैं वो बर्ड को इसके विंग्स को फ्लैप करने में हेल्प करती हैं। एक आपको पता है ना, जैसे बर्ड उड़ते हैं तो एक बार उसके फैदर्स अप साइड जाते हैं और दूसरी बार डाउन साइड आते हैं, नीचे की तरफ, एक बार ऊपर एक बार नीचे। तो ये फ्लैप करते हैं अपने विंग्स को। और इनके विंग्स को फ्लैप करने में इनकी चेस्ट की जो मसल्स हैं वो बहुत स्ट्रॉन्ग होती हैं और उनकी आर्म की मसल्स ये उनको हेल्प करती हैं उनके विंग्स को फ्लैप करने में, अपवर्ड एंड डाउनवर्ड। उस तरह से फ्लैप करने से क्या होता है, ये, अ, एयर को पुश कर लेते हैं। The bodies of birds are very light which help them to fly easily. और जो बर्ड्स हैं उनकी बॉडी हमारे कंपैरिजन में बहुत लाइट होती है, हल्की होती है, और वही उनकी हेल्प करती है ताकि वो इजीली उड़ पाएँ। अब उनकी बॉडी लाइट क्यों होती है? This is because the bones of birds are thin, light and hollow. मैंने आपको बताया था बर्ड्स की जो बोन्स हैं वो होलो हैं, मतलब अंदर से खाली हैं। आपने स्ट्रॉ देखी है ना, जिससे आप लोग जूस और पानी को ड्रिंक करते हो, सक करते हो, वो अंदर से खाली होती है ना, खाली उसकी आउटर कवरिंग होती है। इसी तरह से जो बर्ड्स की बोन्स होती हैं वो थिन, लाइट और अंदर से खाली होती हैं, होलो होती हैं। इसी तरह से उनकी बॉडी ह-, लाइट है, हल्की, और वो आराम से उड़ लेते हैं। The shape of birds body is like an aeroplane. आपने एरोप्लेन को देखा है और एरोप्लेन की जो शेप होती है उसी तरह से बर्ड की शेप होती है। एरोप्लेन आगे से नैरो होता है, बर्ड की भी आगे से नैरो होती है, so that they can cut the air, जो एयर को इजीली कट कर पाती है। और जैसे ही बीच से और पीछे से, तो ये सारी बर्ड की शेप जो होती है वो एरोप्लेन से मैच करती है और ये इजीली उड़ लेते हैं। The bird flap its wings in upward and downward directions, which causes it to move in forward direction. जो बर्ड्स होते हैं वो अपने जो इसके विंग्स होते हैं उनको फ्लैप करते हैं, फड़फड़ाते हैं, ऊपर नीचे करते हैं। जब वो ऊपर की तरफ करेंगे तो ये डायरेक्शन होती है अपवर्ड, और जब ये नीचे की तरफ करते हैं ये डायरेक्शन होती है डाउनवर्ड। इस तरह से वो फ्लैप करते हैं और इजीली उड़ पाते हैं। Now we will discuss about the types of beak of bird. मैंने आपको।
बर्ड्स की बीक होती हैं, they depends upon the type of food they eat. जो बर्ड है वो किस तरह का खाना खाता है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि उसकी बीक कैसी होगी। किसी की बीक बहुत शॉर्ट होती है, जैसे इसमें दिखाई हुई है बहुत शॉर्ट बीक है और आगे से पॉइंटेड है, और ये लॉन्ग बीक है, ये कर्व्ड है और पॉइंटिंग है। और इसी तरह से जो पैरट है उसकी बीक भी कर्व्ड होती है और स्ट्रॉन्ग होती है। इसी तरह से बीक्स को कितने पार्ट्स में हम डिवाइड कर सकते हैं और किस किस तरह बर्ड की कैसी कैसी बीक होती है, अब हम ये देखेंगे। जो फर्स्ट टाइप ऑफ बीक है वो है chisel shape beak. Chisel shape beak कैसी होती है? They it help the bird to poke holes in tree trunk and pull out the insects to eat. ये कैसे होती है? ये चेजल की तरह होती है जो बर्ड की हेल्प करती है कि वो ट्री के अंदर होल कर पाए, छेद कर पाए और उसके अंदर छुपे हुए कीड़े मकोड़े अपने फूड को खा पाए। जैसे वुड पैकर, मैंने आपको वीडियो में दिखाया था कि वुड पैकर कैसे ट्रंक में होल कर देता है और उसके अंदर छुपे हुए इंसेक्ट्स को खाता है। तो इस तरह की जो बीक होती है आगे से एकदम pointing and strong very hard beak, इसको कहते हैं चेजल शेप बीक, जिसको ये चेजल की तरह यूज कर सकता है अपनी बीक को, हथौड़ी की तरह, छेनी की तरह उसमें छेद कर सकता है। सेकेंड टाइप ऑफ बीक है वो होती है शॉर्ट एंड फ्लैट बीक। ये किसकी होती है? जैसे डक की, क्रेन की। ये क्या करते हैं? ये मडी वाटर में अपने इंसेक्ट्स को खाते हैं। तो some birds have short flat beak to eat fish and insects from muddy water, so that they move got short and flat beaks with small holes on either side. देखो ये आपको होल्स दिखाई दे रहे हैं, ये इनकी बीक पे होल्स होते हैं ताकि ये मड को अंदर से निकाल पाएं, इसको आउट कर पाएं मड को, और अपने खाने को ये अंदर रख पाएं। तो इस तरह से इनकी जो बीक होती है वो कैसी होती है? Short and flat. Third type of beak है वो है क्रशिंग बीक। क्रश का मतलब क्या होता है? एकदम से मसल देना, तोड़ देना। तो birds which eat grain, seed and need to crack their food have short and horny beak. इनकी बीक कैसी होती है? हार्ड होती है, शॉर्ट होती है। ये कैसे, कौन कौन से बर्ड होते हैं? जैसे स्पैरो, पिजन एंड पैरेट। ये क्या करते हैं? ये सीड्स एंड ग्रेन्स को खाते हैं, दानों को खाते हैं। गेहूं के दाने आप डालोगे तो ये खा लेंगे। तो ये अपनी बीक्स के उन बीक्स से उनको क्रश कर लेते हैं, तो इसीलिए इनकी बीक्स का नाम होता है क्रशिंग बीक। ये शॉर्ट होती है और हार्ड होती है ताकि ये क्रश कर पाए अपने फूड को। उसके बाद आती है प्रोबिंग बीक। प्रोबिंग बीक कैसी होती है? लॉन्ग एंड स्लेंडर। स्लेंडर का मतलब होता है बहुत पतली, लंबी और बहुत पतली होती है। To suck nectar from flowers. Nectar क्या होता है? नेक्टर एक स्वीट ड्रिंक होती है, फूलों का रस होता है जो ये बर्ड सक करते हैं, सोख लेते हैं। तो आपको इन बर्ड्स की दिखाई दे रही है ना, आगे से एकदम से नुकीली और बहुत लंबी है, slender and long, so that they can suck the nectar from the flowers.
जैसे हमिंग बर्ड। आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट और पता है, humming bird is the shortest bird. सबसे छोटा बर्ड है वो होता है हमिंग बर्ड। पूरी दुनिया में सबसे छोटा बर्ड है हमिंग बर्ड, ये वाला बर्ड। और इसकी जो बीक होती है वो होती है प्रोबिंग बीक। ये नेक्टर को सक कर लेते हैं फ्लावर से, इसलिए इनकी बीक लॉन्ग एंड स्लेंडर होती है। इस तरह की होती है ये प्रोबिंग बीक। ये आपको हमिंग बर्ड है, हमिंग बर्ड क्या कर रहा है, फूलों से इसका नेक्टर को सक कर रहा है। ये होती है प्रोबिंग बीक, एकदम से स्लेंडर और बिल्कुल बिल्कुल नुकीली। अब हम, अब हम अपनी बुक में दिए हुए कुछ क्वेश्चंस करते हैं। फर्स्ट है, have you ever notice that different birds have different types of beaks. मैंने अभी आपको डिफरेंट टाइप्स ऑफ बीक बताई, तो अलग-अलग बर्ड की अलग-अलग टाइप्स की बीक होती है। Given below are pictures of beaks of birds. आपको नीचे कुछ बर्ड्स की बीक की पिक्चर दी, दी हुई है। Look at them carefully, identify the birds and write their names. आपको इनको ध्यान से देखना है और इन बर्ड्स को आइडेंटिफाई करके इनका नाम लिखना है। तो फर्स्ट बीक है, ये कैसी है, कर्व्ड बीक है। ये किस तरह के बर्ड की है, ये, ये है parrot, P A double R O T, parrot. This is crushing beak. Second है, ये कौन सा बर्ड है, ये किस बर्ड की बीक है, ये, ये है crow, C R O W, crow beak. Third आपको क्या, कौन सा बर्ड दिखाई दे रहा है, peacock, P E A C O C K. Peacock की बीक कैसी होती है, क्रशिंग बीक। और next question is, other than birds which are the other animals that can fly. ऐसे और कौन से एनिमल्स हैं बर्ड्स के अलावा जो उड़ सकते हैं? तो ऐसे कौन कौन से हैं जिनको हम बर्ड्स तो नहीं कहते लेकिन जो उड़ते हैं, जैसे बटरफ्लाई। तो हम क्या लिखेंगे, butterfly, B U double T E R F L Y, butterfly. Next mosquitoes, M O S Q U I T O E S, mosquitoes, मच्छर भी उड़ते हैं। बैट, चमगादड़। और कौन कौन से हैं, हनी बी, मधुमक्खी उड़ती है, हनी बी। और कौन सी हुई, हाउस फ्लाई, जो आपको घरों में मक्खियां दिखाई देती हैं, house fly. These are the animals other than birds which can fly. इनको हम बर्ड्स नहीं कहते, these are insects, ये इंसेक्ट्स कहलाते हैं। इनको हम इंसेक्ट कहा जाता है, बर्ड्स नहीं हैं। तो ये बर्ड्स के अलावा दूसरे एनिमल्स हैं जो उड़ सकते हैं। आपको कॉपी में इनका नाम लिखना है। Other than birds which are the other animals that can fly, butterfly, mosquitoes, bat, honey bee, house fly. These are insects not birds, but they are, they can fly.
नेक्स्ट आपको एक एक्टिविटी दी हुई है, आपको इस एक्टिविटी में क्या करना है, take a square piece of paper. एक स्क्वायर पीस लेंगे आप पेपर का। फर्स्ट पे आपको क्या करना है, पहले fold it along the dotted line as shown in the picture. जैसे आपने ये प्लेन पेपर ले लिया स्क्वायर पीस में, और जैसे ये पिक्चर में दिखाया हुआ है इस तरह से आप इसको डॉटेड लाइन की तरफ अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। Fold the paper into half along the dotted line. जैसे जैसे जहां जहां डॉटेड लाइन है, जैसे अब यहाँ तो आप इसको अंदर की तरफ मोड़ देंगे। Fold the paper to make beak of the cock as shown in the picture. फिर आप यहाँ पे इसकी बीक को अटैच कर देंगे इसको फोल्ड करके। Cut a small round circle from a black paper, paste it to the round of the eye of the cock. और यहाँ पे एक छोटा सा ब्लैक कलर का पेपर चिपका देंगे। और लास्ट में आपको किस तरह से इस तरह का बर्ड दिखाई देगा, जैसे मैंने आपको फोटो में दिखाया हुआ है। आप अगर फोल्ड करके बनाएंगे इस तरह से इन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करके, आपको ऐसा बर्ड दिखाई देगा वो बना हुआ पेपर का। आपको ये बना के कॉपी में चिपकाना है। Your next question is write different types of feathers. जो हमने अभी पढ़ा था कौन कौन से डिफरेंट टाइप्स ऑफ फेदर्स हैं, flight feathers, down feathers and body feathers. ये आपको कॉपी में लिखना है। उसके बाद next activity, make the picture of a bird, write its name. आपको कॉपी में एक बर्ड की, किसी भी बर्ड की पिक्चर ड्रॉ करनी है और उसका नाम लिखना है। ये आपको क्वेश्चन करने हैं। पिक्चर ड्रॉ करनी है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ फेदर्स का नाम लिखना है और आपको क्या करना है, जो आपकी बुक में फिलअप्स दिए हुए हैं इनको फिल करना है।